हाई दोस्तो मैं हूँ एफशेक एक्सल मास्टर और स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आज जो चीज सिकाने वाला हूँ बहुत ही अमेजिंग है और बहुत ही बढ़िया है आपको बहुत पसंद आएगी यह मेरा दावा है तो इसमें हम आज जो सीखने वाले है वो एक रो को हम क प्रग्रामिंग लेंगवेज है यूजली ज्यादा तर आटमेटिक जो डेटा अप्लोड होता है वो मैक्रो के थ्रू होता है लेकिन हम जो आज करने वाले है वो बगेर मैक्रो के करने वाले हौँ और यह हमारा स्यक्राइबर ने क्वेशिं किया था और बहुत ही बढ़िय क्या question है यह तो चलिए हम इसे troubleshoot करने की कोशिश करते हैं और यह उनका data है यहाँ पर तो basically उनके पास में पूरी list है customers की और उन्हें यहां से 12 से एक बज़े तक का time जो है उन्हें उसका color change करना है अभी अगर वह manually change करने जाते हैं तो काफी की वक्त लग जाएगा और उन्हें ऐसा करना है कि यह automatically यहाँ पर data change करना है जैसे यहाँ पर नाम डाला जाएगा यह मेरा नाम है कि सूपर मैन को भी बुला लेगे यहाँ पर ही मैन को भी बुला देते हैं और कोने आयन मैं और बुरा ना मान जाए चलो से भी बुला लेते हैं अगर हम इन सब यह customers हैं के और इन customer का जब नाम डाला जाएगा तो उन्हें automatically बारा से एक वज़े तक के उन्हें छुटी दे देनी के ताके वो लंच कर सके चलिए इन्हें बारा से एक वज़े तक के गायब कर देते हैं यह जो है data अभी हमें इसमें condition यह बनानी है कि if this is not equal to blank तो यहाँ पर वो black कर दे उन्हें खाने को भीजते हैं तो चलिए हम लोग work out करते हैं यह रहाँ new rule यहाँ पर select कर यह formula अभी formula values where the value is to जहाँ पर सही है such है वो ही return करें तो वो ही हमें value दालना है तो equals to यह is not equal to यह चो है not equal to की signature symbol operations है excel में equal to का तो हम equal to देते है not equal to को हम इस तरीके से लिखते है if not equal to blank then format cell black color इसे ले ले लेगे हम ओके और इस में से यहाँ से हम dollar sign हटा दिया आपने देखे हो कि मैंने dollar sign हटा दिया हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि खाली वो उस column को read करते जाए a को a3 a4 a5 a3 a4 a5 a6 को read करते जाए अभी हम ok करेगे यहाँ पर थोड़ी सी कड़बड हो गई है यहाँ पर मुझे manage rules में जाना है और यह जो range है यह range को मुझे यहाँ से यहाँ सेट करना है इधर से तो यहाँ तक नीचे तक जहाँ तक के मेरा data है इसे set करने के बाद मैं मैं इसे apply करूँगा अभी magic देखे पीछे ओए यह तो सारे काले हो गए इनकी तो छुटी हो गई है बारे से एक के बीच की चलिए हम लोग कोई नाम डाल कर देखते हैं अहमद निलेश और समीता लिजार तो यह रहा आटोमेटिकली हम सेल को हाइलाइट कर देते हैं बगेर मैक्रो की होगा राप दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक की जए सब्सक्राइब की जे और इस वीडियो को भी लाइक की जए और शैर की जेशियत और आपके कोई भी वी क्वेरी तो आप इस कमेंट्स में लिख सकते हैं और मैं उसे जल से चल रेपलाई करने की कोशिश करूँगा साइनिंग ओफ वर दे एफ शेक एक्सल मास्टर